Hey everyone, what's up, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का इस अमेजिंग से वीडियो के अंदर। और आज मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ CA intermediate audit की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में, जो हमारी बैच होने वाली है, जो शिखर बैच चालू हो रही है बेटा 7 अगस्त से, उस बैच के बारे में जो मेरा audit का सिलेबस, audit का सब्जेक्ट होने वाला है, उससे रिलेटेड मैं पूरी पूरी डिस्कशन इस वीडियो में आपके साथ करने वाला हूँ। राइट, आ जाएंगे सारे के सारे लोग। देखिए, सबसे पहली चीज मैं आपको पूरा समझा देना चाहता हूं कि किस तरीके से मैं audit पढ़ाता हूं, क्या कराता हूं, सब चीजें आपको बताने वाला हूं इसके अंदर। देखिए, सबसे पहला हमारा अप्रोच कैसा रहने वाला है, तो पहले हम लोग टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग पूरे मॉड्यूल से रीड करते हैं उसको, फिर हैंड रिटन शॉर्ट नोट्स होते हैं हमारे, एंड then फिर उसके बाद टॉपिक को फिर से दोबारा से रिवाइज किया जाता है। ये पूरे तरीके का स्ट्रक्चर बना हुआ है हमारा, जहां पे क्लास में ही दो बार हमारे टॉपिक कंप्लीट हो जाते हैं। वैसे मैं अगर बताऊं ना, अब जैसे देखो आज मैंने मान लो एक कंटेंट पढ़ाया, तो जितना भी कंटेंट पढ़ाया ये अगले दिन आके सबसे पहले मैं रिवाइज करवाता हूँ, फिर मैं नया टॉपिक पढ़ाऊंगा, फिर इस टॉपिक को अगले दिन आके मैं रिवाइज करवाता हूँ। तो ऐसे जब हम लोग बार बार रिवाइज करते हुए चलते हैं ना, तो बहुत अच्छे टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग मिलती है। दूसरा, मैं audit के अंदर बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स लेने की कोशिश करता हूँ। जो मैंने अपने आर्टिकलशिप में आफ्टर सीए बनने के बाद जितने भी मैंने ऑडिट्स किया, उस ऑडिट्स का प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कहीं ना कहीं मैं आपको बताना चाहता हूं। क्यों? क्योंकि audit एक बहुत ज्यादा थियोरेटिकल सब्जेक्ट है बेटा। इंटरमीडिएट लेवल में ये और ज्यादा थियोरेटिकल होता है, क्योंकि आर्टिकलशिप में तो बच्चा पढ़ा हुआ होता है, तो जब आर्टिकलशिप में बच्चा देखता है audit को तो फाइनल लेवल पे उसे बड़ा आसान जाता है audit, लेकिन इंटर लेवल पे थोड़ा सा डिफिकल्ट, थोड़ा सा ट्रिकी लगता है उसको सब्जेक्ट। क्यों? क्योंकि उसने पहले पढ़ा नहीं है। बट जो मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स दूंगा ये आपको बहुत ज्यादा मदद करेंगे कंसेप्ट को समझने के लिए। दूसरा, सर आप किताबें कितनी कितनी दोगे? 1000 किताबें दे दो सर। नहीं नहीं, मैं आपको 3 किताबें दूंगा, जिसमें से 2 मॉड्यूल्स होंगी मेरे रेगुलर मॉड्यूल्स, और एक मैं आपको क्वेश्चन बैंक देता हूं। इसके साथ साथ एक ओपन पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूं, ऐसे एक्सप्रेस जिसका नाम है, जिसके अंदर audit का पूरा 120 पेज के अंदर पूरा रिवीजन, पूरी समरी उसके अंदर कवर्ड है। ये ओपन पीडीएफ है, आप ये अपने फोन में कभी भी डाउनलोड करके कभी भी उससे रिवाइज कर सकते हो, कहीं पे भी रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा आपकी चैप्टर वाइज टेस्ट होती है, लेकिन ये सेल्फ इवैल्यूएटेड बेसिस के ऊपर टेस्ट होती है। मतलब क्या कि आप लोग टेस्ट देंगे, मैं वीडियो बताऊंगा और उसकी मदद से आप उसको इवैल्यूएट करेंगे। फिर इसके सर तो आप हम पेपर दे और आप कब चेक करोगे, आने वाला है वो वाली बात भी। सर मैं आपको प्रॉपर शेड्यूल बना के देता हूं, एक ट्रैकर देता हूं, जिसकी मदद से आप पूरे लेक्चर्स को ट्रैक कर सकते हैं कि कौन से टॉपिक में मैंने क्या पढ़ाया हो। इनकेस कल चल के मुझे किसी टॉपिक को दोबारा से भी रिवाइज करना पड़ा तो आप आसानी से ट्रैकर से पता लगा सकते हो कि मैंने वो कौन से लेक्चर में पढ़ाया था, और आप उसको दोबारा से गो थ्रू कर सकते हो बड़ी ही इजी तरीके से, ठीक है। अच्छा, मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारे सेशंस रहने वाले हैं ये 100% रिकॉर्डेड मोड वाले सेशन रहेंगे।
सर अब अगर रिकॉर्डेड सेशन रहेंगे तो आप पुराने लेक्चर्स चिपकाओगे हमको, 2 साल पुराने? नहीं नहीं नहीं। देखो अगर रिकॉर्डेड सेशन है तो इसके अंदर आपको 2 ऑप्शन मिलेंगे। एक तो जनवरी 25 के लिए जो मेरे अभी लेक्चर्स चल रहे हैं आपको उसकी रिकॉर्डिंग चाहिए, या मई 25 के लिए जो मेरे लेक्चर्स चलेंगे आपको उसकी रिकॉर्डिंग चाहिए। कौन से इसकी रिकॉर्डिंग चाहिए आपको, ये आपको पूछा जाएगा। सर हम कौन सी रिकॉर्डिंग ले आपके हिसाब से? आप कोई भी रिकॉर्डिंग ले सकते हैं, इसमें कोई बदलाव नहीं होता है, audit में कोई अमेंडमेंट नहीं होता है। और आप इसको अगर चाहे, अगर मान लो आप जैन 25 की रिकॉर्डिंग लेते हैं तो एक बेनिफिट ये होता है कि आपका ग्रुप 1 के साथ audit कंप्लीट किया जा सकता है। क्यों मैं बताता हूं आपको, क्योंकि मेरे जो लेक्चर्स है वो 1.5 घंटे के 80 लेक्चर्स है, 1.5 घंटे के audit के 80 लेक्चर्स है। तो ऐसे केस में एक अर्ली मूवर एडवांटेज मिलता है, जहां बाकी लोग ग्रुप 2 बाद में करेंगे, आप ग्रुप 1 के साथ साथ आराम आराम से 2 दिन में एक लेक्चर भी देखें तो आपका बहुत ही इजीली audit ऑलमोस्ट 80% कंप्लीट हो जाता है ग्रुप 1 के साथ। फिर थोड़ा बहुत audit आपने ग्रुप 2 में के जो बाकी सब्जेक्ट चालू होंगे तब कंप्लीट कर लिया, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। सर मुझे है ना डाउट आया पढ़ाई के बीच में तो मैं क्या करूंगा? सबसे पहली बात मैं आपको अश्योर कर दूं कि आपको कोई डाउट नहीं आएगा, लेकिन मान लो आ भी गया डाउट तो आप मुझे टेलीग्राम के ऊपर पूछ सकते हो कभी भी। दूसरा, जो डाउट सिस्टम है जिसे ऑनलाइन पोर्टल बोला जाता है हमारा, वो पोर्टल के ऊपर आप डाउट पूछ सकते हो मुझसे। और तीसरा, जूम मैं रेगुलरली लेता हूं, लेकिन देखो एक बात मैं बता दूं आपको, ये मुझे पर्सनली उतना पसंद नहीं है जितना ये पसंद है। क्यों? क्योंकि जूम पे बच्चा बड़ा शर्माता है डाउट पूछने के लिए, उसको लगता है कि मैं पूछूंगा तो बाकी लोग क्या बोलेंगे, तो ये एक प्रकार से फन मीटिंग जैसा होता है, तो वहां पे डाउट वगैरह बच्चे पूछते नहीं है। बच्चे जनरली टेलीग्राम और डाउट सिस्टम के ऊपर अपना डाउट पूछ लेते हैं, ठीक है, ओके। अब आखिरी बात अगर मैं कहूँ आपके साथ, तो यहाँ पे इवैल्यूएटेड टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेंगी। दो 50 मार्क की इवैल्यूएटेड टेस्ट, मतलब आप टेस्ट दोगे हम चेक करके आपको देंगे, और दो 100 मार्क की टेस्ट, यानी कि आप टेस्ट दोगे हम आपको चेक करके देंगे। समझ रहे हैं आप बात को? तो ऐसे 4 टेस्ट होंगी बेटा इवैल्यूएटेड वाली, मतलब जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो सिलेबस कंप्लीट होने के बाद 50 मार्क की 2 टेस्ट और 2 टेस्ट 100 मार्क की आपकी यहाँ पे होने वाली है, ठीक है। अब मैं आपको कुछ रिव्यूज बताना चाहूंगा बेटा हमारे CA inter audit के। जैसे आप देख सकते हैं ये कुछ बच्चा है ना, तो जैसे यहाँ पे आया है कि आपको मुझे नहीं समझ रहा है कि आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। देखो यहाँ पे लिखा है, राम राम सर फुल मजा आ रहा है audit में, शुरू में लगा था कि रिकॉर्डेड हो तो पता नहीं समझेगा या नहीं समझेगा, बट सर अब तो अच्छी अंडरस्टैंडिंग बन गई है audit के अंदर। समझ रहे हैं आप बात को? और जो मैं आपको नोट्स देता हूँ, जो मैं डेली रिवाइज कराता हूँ, जो बुक से रिवाइज कराता हूँ, ये सारी चीजें एकदम इजीली 100% तरीके से आपकी कवर हो जाती है। इसके अलावा और भी कुछ होंगे रिव्यूज वगैरह, जैसे कि अगर मैं कहूँ यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं कहा गया, कहा गया, कहा गया, है ना। तो यहाँ पे जो ये है अपने audit के रिगार्डिंग यहाँ पे बात की जा रही है। जैसे ये देखिए कैसे audit में बहुत मजा आ रहा है करके। अच्छा, इनफैक्ट मैं आपको एक बात बताऊं, इस बार जो एक AR 40 था बेटा, वो AR 40 भी हमसे ही पड़ा हुआ है audit, है ना। तो उसने भी रिकॉर्डेड सेशंस ही देखे थे, जिसकी मदद से वो क्या, हालांकि ज्वाइन उसने लाइव किया था audit का बैच, लेकिन उसने रिकॉर्डेड सेशंस देखे थे, ठीक है ना। तो ऐसे केस के अंदर उसका भी वही कहना था कि सर वो सेशंस बड़े ही अच्छे हुए। ये I think so ये हमारे रिकॉर्डेड सेशंस के अंदर यहाँ पे आपको दिख जाएगा। AR 40 के बारे में बात करूंगा मैं, ठीक है। गुड मॉर्निंग सर, ये हेमंत अग्रवाल है, ये रिकॉर्डेड है। और यहाँ पे इसने क्या किया था बेटा, यहाँ पे इसने है ना, यहाँ पे इसको AR 40 आया है, ठीक है ना। इसके मार्क्स अगर आप देखोगे ना तो शॉक हो जाओगे, 470 मार्क इसको आए हैं बेटा, और audit में इन्होंने 69 मार्क्स यहाँ पे स्कोर करके रखे हैं ना। तो यार ये सारी चीजें बेटा जिसके लिए आप क्या कर सकते हो, डेफिनेटली आप पढ़ सकते हो हमसे, और कोई टेंशन की बात इसके अंदर नहीं है, ठीक है ना। होप तो आप सभी लोगों को ये सेशन बढ़िया लगा हो। मैं आपको बता दूं कि हमारी जो शिखर बैच है बेटा, ये चालू कब से हो रही है? शिखर बैच जो है ना, ये चालू हो रही है कब से, कब से, कब से सर? 7 अगस्त से शिखर बैचेस हमारी चालू हो रही है। इंटर may 25 वाले स्टूडेंट्स के लिए चालू हो रही है, ठीक है। ये इसमें शेड्यूल कैसा रहने वाला है तो देखो, 7 तारीख से 9 ऑफ नवंबर तक, 7 अगस्त से 9 ऑफ नवंबर तक आपका ग्रुप 1 होगा। फिर अगले 3 महीने में आपका ग्रुप 2 होगा और आखिरी के 2.5 महीने आपको सेल्फ स्टडी के लिए दिए जाएंगे। सर ये टाइमिंग रहने वाला है, इसके अंदर मैं आपको लॉ पढ़ाने वाला हूँ 11:30 से 1:30 बजे तक। सुबह तेजस सर आने वाले हैं एंड then फिर विवेक गाबा सर आपको टैक्स पढ़ाएंगे। फिर ग्रुप 2 के समय audit एंड एथिक्स जो है 11:30 से 1:30 बजे तक आप हमारे सेशंस को देखेंगे, ठीक है। यस, अब यहाँ पे आप ग्रुप 1 बोथ ग्रुप कॉम्बो, आप अलग अलग प्रकार के कॉम्बोज ले सकते हो। इसके अंदर आपको 3 व्यूज मिलते हैं। 3 व्यूज का मतलब क्या होता है कि अगर कोई लेक्चर मान लो 60 मिनट का है तो आप उसको 180 मिनट तक देख सकते हो। अगर कोई लेक्चर 100 मिनट का है तो आप उसको 300 मिनट तक देख सकते हो। इसका मतलब होता है व्यूज का मतलब एक क्लास को 3 बार आप देख सकते हो, और 3 बार मोर देन इनफ है बेटा। आप सोच के देखो, 8 घंटे की क्लास को आप सही में 3 बार से ज्यादा देखोगे क्या? नहीं सर, नहीं देखेंगे, ठीक है। यस, अब देखो आपने कोई भी अगर आप कॉम्बो ले रहे हो बेटा तो ultimate CA इस कॉम्बो का प्रयोग कीजिएगा, क्योंकि अभी हमारे बोथ ग्रुप 39,000 में अवेलेबल है 5 अगस्त तक। 5 अगस्त के बाद ये जो ऑफर है ये हमारा समाप्त होने वाला है। जैसे कि अगर मैं बात करूं ultimateca.com के ऊपर आप आ जाइए, इसके बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक कीजिए, CA intermediate new syllabus पे आ जाइएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं inter both group law and audit by Indresh Gandhi यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा। अगर आप इस पे एनरोल now पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे लाइव प्लस लाइव में क्या होता है कि एक व्यू लाइव का काउंट किया जाता है और 2 व्यूज आपको रिकॉर्डेड मिलते हैं। मतलब 60 मिनट का लेक्चर है तो 60 मिनट आप लाइव देख सकते हैं और 120 मिनट और मिलते हैं उसी लेक्चर को देखने के लिए।
रिकॉर्डेड के अंदर फुल्ली आपको रिकॉर्डेड व्यूज मिलते हैं यहाँ पे, मतलब सुबह का लेक्चर जो शाम में अपलोड होता है बेटा, या जो अगले दिन सुबह अपलोड होता है, उसको आप 3 बार ही देख सकते हैं डायरेक्टली। तो जिसका इंटरनेट कनेक्शन उतना स्टेबल नहीं है या कुछ दिक्कत है तो वो रिकॉर्डेड के लिए जाए, बाकी नहीं तो लाइव क्लासेस ही लेना चाहिए। इसके अलावा अगर मैं बात करूं 9 मंथ्स और विद बुक्स वाला ऑप्शन आप यहाँ पे सिलेक्ट कीजिएगा। एड टू कार्ट आप यहाँ पे कर लेना। जैसे ही आप एड टू कार्ट करेंगे तो यहाँ पे कूपन मांगेगा। इस कूपन में आपको क्या डालना पड़ेगा, ultimate CA आपको डालना पड़ेगा। क्या डालना पड़ेगा बोलो, ultimate CA. तो आपको कूपन लग जाएगा 3000 का ऑफ और 39,000 में बोथ ग्रुप का आपको यहाँ पे क्या मिलता है, एक्सेस मिलता है। इसमें सारी hard copy, evaluated test series सब कुछ इसके अंदर आपको मिलने वाला है। ये पूरा पैकेज है 39,000 में बोथ ग्रुप का, राइट। ओके, होप सो आप सभी लोगों को ये चीजें बढ़िया से समझ में आ गई हो। Thank you so much once again. अगर आपको कोई भी डाउट है आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली उस डाउट का समाधान करूंगा। वीडियो के कमेंट सेक्शन में ओनली audit के लेक्चर्स मैंने शेयर किया हूं, ओनली audit के लेक्चर्स के लिंक शेयर किया हूं। दूसरा अगर मैं बात करूं कॉम्बो शेयर किया हूं लॉ एंड audit का, एंड तीसरा अगर मैं बात करूं आपके साथ तो हमारा बोथ ग्रुप का कॉम्बो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हूं, राइट। तो मिलते हैं हम लोग बैचेस में जो 7 तारीख से चालू होने वाली है। सुबह 11:30 बजे लाइव आने वाला हूं मैं लॉ के लिए, कहाँ पे, इसी प्लेटफॉर्म पे ultimate CA में। तो मिलते हैं, bye bye, take care everyone.